हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे कटहल और उड़द दाल की कोफ्ता करी। तो जिसके लिए मैंने दो कटोरी उड़द दाल और एक कटोरी मूंग दाल को ले लिया है। इसको अच्छे से धोया है, आठ घंटे भिगो लिया था। इसमें से अब पानी निकाल दिया है और अब अपने इसको दरदरा पीस लेंगे। और इसी के साथ इसके अंदर मैं डालूँगी दो बड़ी प्याज, अदरक, मिर्ची, लहसुन का क्रश किया हुआ पेस्ट, कुछ हरी मिर्च, कुछ हरी धनिया और ये अपने मिक्सचर में लेके पीस लेते हैं। तो सबसे पहले तो इसके अंदर, और ये मैंने कटहल के कोफ्ते हैं तो कटहल को ये 400 ग्राम के करीब कटहल को मैंने अच्छे से काट के धो के और बॉईल कर लिया था। अब मिक्सचर के अंदर सबसे पहले प्याज, फिर ये अदरक, मिर्ची, लहसुन और हरी धनिया का क्रश किया हुआ पेस्ट, ये सब डाल के पहले तो पीस लेंगे और बाद में पहले ये अपने प्याज व्याज पीसते हैं और ये हरी मिर्च डाल दी है जितना तीखा पसंद हो। और ये देखिए मैंने पीस लिया है ये प्याज वगैरह। और अब इसके अंदर अपने ये उड़द दाल डाल के पीसेंगे और बहुत ज़्यादा पानी डाल के ना पीसे क्योंकि इसके अपने को वड़े बनाने हैं, वड़े या भजिया या पकोड़े या दाल वड़े जो भी बोले। और अपने ये देखिए अब अपने ये अपनी दाल पीस के रेडी हो गई है और कटहल को भी मैंने मिक्सचर में पीस लिया। आप चाहें तो कटहल को मैसर से मैश कर सकते हैं। तो अब अपने मसाले कर देंगे। तो ये गई एक टीस्पून हींग, ये एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है और इसके अंदर नमक डालेंगे स्वादानुसार। और ये दाल के अंदर अपने प्याज, मिर्ची, अदरक, लहसुन तो पहले ही डाल दिया था, तो मैंने तीखेपन के लिए इसके अंदर हरी मिर्च और काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। पाउडर मिर्च और धनिया नहीं डालूंगी क्योंकि मैंने ज़्यादातर फ्रेश इंग्रेडिएंट लिए हैं। और अब अपने ये डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून खाने का सोडा या सोडा बाइकार्ब, तो इससे अपने ये बड़े बढ़िया से फूलेंगे। और ये देखिए बॉईल किए हुए कटहल को भी मैंने मिक्सचर में पीस लिया था। अब इसका भी मसाला इसी साथ कर देते हैं। तो ये गया हाफ टी स्पून हींग, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर है, ये हाफ टी स्पून मिर्ची है, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर है। और इसके अंदर भी अपने सोडा बाइकार्ब या खाने का सोडा डाल देंगे। तो मैं इस इसके दो तरह के <clears throat> वड़े बनाऊंगी, एक सिंपल दाल वड़े बनाऊंगी और थोड़े से कटहल के दाल वड़े बनाऊंगी। तो आधा आधा इसीलिए मैंने ये कटहल साइड में रखा है। और अभी देखिए ये अच्छे से मिक्सचर मैंने दाल वाला फेंट लिया है और ये कटहल के अंदर अपना नमक डालना रह गया था तो ये नमक भी डाल लेते हैं ताकि तलते टाइम पहले दाल वड़े के बाद तुरंत ये अपने कटहल के पकौड़े भी तल लेंगे।
और अब ये देखिए, अपना तेल गरम होने के लिए रख दिया है, तेल हो गया है गरम। इसको एक ही डायरेक्शन में अच्छे से हिलाते हुए बढ़िया से फेंट लेंगे ताकि एकदम फ्लफी हल्का हो जाए तो अपने वड़े एकदम सॉफ्ट बनेंगे। और इसके अंदर देखिए गरम तेल डाल रही हूँ झारे से तो एक टेबल स्पून के करीब तेल डालेंगे तो इससे एकदम बढ़िया से सॉफ्ट बनेंगे। और वापस इसको एक ही डायरेक्शन में लगातार फ्लफी होने तक अपने फेंट लेंगे। और अब अपने ये तेल हो गया है गरम, देखिए ये मैं चम्मच से डाल रही हूँ तो आप चाहे तो हाथ से डालें, चम्मच से डालें, और जो भी शेप साइज़ के पसंद हो तो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। अगर आपको हाथ पे थेप के और बीच में छेद करके डालना है तो थोड़ा गाढ़ा मिश्रण रखें। और ये देखिए अपना बैच छः सात मिनट लगे थे फ्राई होने में, फ्राई होके रेडी हो गया है। और अब अपने ये जो कटहल वाला मिश्रण है, पहले वाले जो सिंपल दाल वड़े बने हैं और ये अपने जो उबाल के कटहल जो पीसा था, मसाले भी पहले ही कर दिए थे और उसको अब अच्छे से पहले कर लेंगे मिक्स। तो ये जो सिंपल दाल वड़े हैं उसका भी बैच तल के हो गया है रेडी। और अब अपने ये तीसरा बैच कटहल वाला निकालेंगे और इसके अंदर भी मैं डालूँगी एक टेबल स्पून के करीब गरम तेल, ताकि अपने वड़े एकदम से बढ़िया से सॉफ्ट बने। और ये देखिए इसको अच्छे से पहले तो कर लेंगे मिक्स। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको भी आप जो भी शेप साइज़ में चाहें तो अपने हिसाब से आप बना सकते हैं। तो मैं तो इसको सिंपल ऐसे ही डालूँगी। तो ये देखिए अपने गए वड़े और आँच को रखा है मध्यम, और इसको भी मध्यम आँच पे ही तलेंगे। और ये भी एक बैच होने में छः सात मिनट लगेगा। और ये इस तरह से पलटे से पहले तो हिला दें ताकि दाल होती है तो आज आसपास चिपके नहीं, और बाद में झारा लगाए। और ये देखिए थोड़ी मिर्ची भी तल ली क्योंकि इसको थोड़ा नाश्ते के लिए भी बनाया है। और ये देखिए कटहल के जो वड़े हैं वो मैंने फ्राई होने के लिए रखे हैं, जिसमें दाल अपने ये घोल घोला था उसी में मैंने पानी ले लिया है। और ये थोड़े जो कोफ्ता करी बनानी है उसके अंदर उसके लिए मैंने पानी में भिगो दिए हैं। और ये देखिए लहसुन और मिर्ची का पेस्ट है। और अब अपने इसके अंदर मसाले करेंगे तो ये अपने गई एक टीस्पून हल्दी और ये एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, और इसके अंदर मैंने मिर्ची तो पहले से ही डाल के रखी हुई है, तो इस तरह से ये पेस्ट बनाई है। और इसके अंदर अपने डाल देंगे थोड़ी सी हींग, हींग भी इसी मसाले के अंदर ही डाल देंगे। और ये अपने पेस्ट को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अब अपने ये उड़द दाल का जो अपने बैटर था वही रेडी किया है। सबसे पहले तड़के में डालेंगे राई मेथी जीरा, तड़के को होने देते हैं क्रैकल।
और जैसे ही तड़का क्रैकल होता है तो उसके अंदर अपने ये लहसुन, मिर्ची, धनिया जीरा, हल्दी, हींग, उसका जो पेस्ट है वो डाल देंगे। और गैस की आंच को पहले तो कर देंगे स्लो, क्योंकि डायरेक्ट जब भी तेल में डालें तो आँच स्लो ही रखें। और ये देखिए जैसे ये डालते हैं तुरंत ढक दें, ताकि पूरा रसोड़ा भी ख़राब ना हो और घर में भी अपने तेल का स्मेल ना फैले। और ये देखिए अपने जो कटहल के वड़े थे वो मैंने पानी में पाँच मिनट भिगोए थे और अब अपने इसको पहले अब निकाल लेती हूँ। और यही पानी को मैं अपने जो उड़द दाल की ये जो कढ़ी बना रहे हैं तो उसके अंदर मैं यूज कर लूँगी। और ये देखिए अब अपना आँच कर लेते हैं मीडियम और अपनी ये पेस्ट को भूनते हैं। और ये कोफ्ता बनाने के लिए मैंने उड़द दाल, मूंग दाल का ही थोड़ी सी एक कटोरी पेस्ट निकाल के उसके अंदर पानी थोड़ा मिक्स करके बैटर बना लिया है। तो ये मैं कटहल और उड़द दाल के कोफ्ते और उसी की कढ़ी बनाऊंगी। तो यूपी की ये जो दाल की कोफ्ता करी, तो ये देखिए अपने उड़द और मूंग दाल का मिश्रण बना के रख, पीस के रखा था वो है, वो डाल दिया है। और इसको भी थोड़ा सा भूनेंगे एक आध मिनट के लिए और नमक जाएगा स्वादानुसार। और ये देखिए इसको भी अपने थोड़ा सा पहले तो भून लेते हैं, तो डेढ़ दो मिनट के लिए करीब भूनेंगे। और अब अपने इसके अंदर ये अपना पानी है वो डाल देंगे, जिसमें कोफ्ते भिगोए थे और जिसमें दाल का बैटर अपने बनाया था पकोड़े के लिए, ताकि वो पानी भी इस्तेमाल हो जाए। और ये देखिए इसके अंदर मैं टमाटर की बजाय आम डाल रही हूँ, तो क्योंकि अभी गर्मियों का मौसम है, आम की सीज़न है और ये इस तरह से बहुत बढ़िया टेस्ट लगता है। तो ये मैंने आम डाले हैं, कुछ टुकड़े हैं, कुछ गुठली वाला पार्ट भी है। और ये देखिए, और आँच को कर दिया था फास्ट, तो एक फास्ट आँच पे एक बॉईल आ गया है। अब आँच को बिल्कुल ही स्लो कर देंगे और इसको लगभग चौदह पंद्रह मिनट बिल्कुल स्लो आँच पे धीरे धीरे पकने देंगे। तो ये देखिए अपने कढ़ी, और इसमें थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो वापस मैंने नमक डाला है। और अब अपने ये देखिए अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं, पर मैं थोड़ा अवॉइड कर रही हूँ, अभी गर्मी भी ज़्यादा है और मैं जितना हो सकता है सिंपल फॉर्म में ही खाना पसंद करती हूँ। और ये देखिए अपने आम भी बारह पंद्रह मिनट में अच्छे से गल गए हैं। और अभी ये देखिए ये कढ़ी की ये कंसिस्टेंसी इस तरह से है, पर अभी थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। और ये पकोड़े में अपने पहले थोड़े पानी में डाले थे, इसलिए ज़्यादा तो कढ़ी नहीं पिएगा, पर रूम टेम्परेचर पर आने के बाद ये बढ़िया सा एकदम गाढ़ा हो जाएगा। और अभी इसको भी अपने ढक के दो मिनट होने देते हैं। और ये देखिए अपने बढ़िया से आम गल चुके हैं और ये पकोड़े भी इसके अंदर बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो दो मिनट बाद अपने गैस को कर देंगे बंद, नहीं तो कोफ्ते फट जाएंगे। और ये गए बढ़िया से हरी धनिया। और ये आप देख सकते हैं बढ़िया सी अपनी कढ़ी कोफ्ता, Kathal kofta curry बन के रेडी है, जिसको मैं सर्व करूँगी चावल के साथ। और ये देखिए लोहे की कढ़ाई में से तुरंत मैंने स्टील की कढ़ाई में निकाल लिया है। और इसको आप रोटी, पूरी, पराठा, चावल किसी के भी साथ एंजॉय करें, बहुत ही बढ़िया लगता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा है। तो ज़रूर अपने खाएँ कटहल की कोफ्ता करी उड़द दाल। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like, share and follow my page.